Hello friends, welcome back to the channel. कैसे हो आप? बढ़िया। तो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे एसबीआई बैंक के simply click credit card के बारे में। ये एसबीआई बैंक का एक बहुत ही पॉपुलर credit card है एंड आपको इस credit card में बहुत डिसेंट benefits भी मिलते हैं। सो आज के वीडियो में हम बात करेंगे इसी credit card के बारे में पूरे डिटेल में, जहां सबसे पहले बात करेंगे इस कार्ड से रिलेटेड फीस एंड चार्जेस के बारे में, फिर बात करेंगे इसके benefits के बारे में एंड फाइनली बात करेंगे इस credit card की एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। सो अगर आप इस कार्ड को लेने का सोच रहे हो तो वीडियो को एंड तक देख लो, आपको समझ आ जाएगा कि आपको इस credit card में क्या-क्या benefits मिलेंगे। एंड अगर आप इस कार्ड को लेने में इंटरेस्टेड हो तो मैं इसका Applying Link आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाके लिंक पे क्लिक करके इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हो एंड बहुत हाई चांसेस है कि आपको जो कार्ड है वो अप्रूव भी हो जाएगा। तो वीडियो अगर आपको काम के लिए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अब सबसे पहले बात कर लेते हैं इस credit card related fees and charges के बारे में। तो अगर आप इस credit card को लेना चाहते हो तो यहाँ पे आपको स्टार्टिंग में देना पड़ेगा एनुअल फीस। आप इसको एनुअल फीस बोलो या फिर ज्वाइनिंग फीस बोलो, एक ही बात है। तो अगर आप इस कार्ड को लेना चाहते हो तो स्टार्टिंग में आपको ये four ninety nine rupees plus GST का जो एनुअल फीस है वो आपको पे करना पड़ेगा। जीएसटी यहाँ पे आपको देना पड़ेगा 18%। तो अगर आप इसको टोटल करोगे तो फाइव एटी नाइन रुपीज़ के अप्रॉक्सीमेटली आपको पे करना पड़ेगा इस कार्ड का एनुअल फीस। वही हम इस credit card की अगर हम रिन्यूअल फीस की बात करें जो कि एवरी ईयर आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा, तो वो भी बिल्कुल सेम है, four ninety nine rupees plus GST. GST यहाँ पर भी 18% है, तो यह भी यहाँ पर भी होता है फाइव एटी नाइन रुपीज़। तो ये जो फाइव एटी नाइन है वो आपको इस कार्ड के लिए एवरी ईयर पे करना पड़ेगा एज रिन्यूअल फीस। लेकिन यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, आप चाहो तो इस रिन्यूअल फीस को वेव ऑफ भी करा सकते हो, मतलब माफ भी करा सकते हो। उसके लिए आपको क्या करना है, अगर आप अपने credit card का यूज करके एक साल में अगर आप 1 लाख या उससे ज्यादा अगर आप स्पेंड कर लोगे तो यहाँ पे जो आपका नेक्स्ट ईयर का जो एनुअल फीस लगने वाला है वो आपका वेव ऑफ कर दिया जाएगा। तो अगर 1 लाख कार्ड से स्पेंड कर लोगे तो ये जो 499 वाला जो आपका चार्ज है वो आपको नहीं देना पड़ेगा। वहीं हम इस credit card की अगर हम कैश एडवांस चार्जेस की यहाँ पे हम बात करें कि अगर आप अपने credit card का यूज करके अगर आप एटीएम से कैश विड्रॉ कराना चाहोगे तो यहाँ पे आप जितने भी अमाउंट का आप कैश विड्रॉ कराओगे ना उसका 2.5% या फिर 500 जो भी ज्यादा होगा वो यहाँ पे आपको पे करना पड़ेगा। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आप अपने credit card का यूज करके अगर आप एटीएम से एक हजार रुपए का अगर आप कैश विड्रॉ कराते हो तो उसका जो 2.5% होता है वो होता है 25 रुपया। लेकिन 25 रुपया से 500 रुपीज ज्यादा है तो यहाँ पे जो आपको अमाउंट पे करना पड़ेगा वो होगा 500 रुपीज का। तो अगर मान लो credit card का यूज करके अगर 1000 रुपये कैश विड्रॉ कराते हो तो यहाँ पे वापस आपको 1500 रुपये आपको करने पड़ेंगे। तो देख लो ना, चार्जेस बहुत ज्यादा हैवी हैं। वही एक और एग्जांपल से आप समझ लो कि अगर आप कार्ड का यूज करके अगर आप एटीएम से अगर आप थर्टी थाउजेंड रुपीज का कैश विड्रॉ कराते हो तो यहाँ पे जो आपको 2.5% होगा वो होगा सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज। तो सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज यहाँ पे ज्यादा है 500 से, तो यहाँ पे जो आपको चार्जेस पे करना पड़ेगा वो होगा सेवन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज का। तो यहाँ पे देखो कैश एडवांस फीस जो है आपको credit card में बहुत ही ज्यादा लगता है, तो ट्राई करो अवॉइड करने का एटीएम से कैश विड्रॉ कराने का। अगला जो चार्ज आपको इस credit card में देना पड़ सकता है वो है ओवर लिमिट चार्ज। तो मान लो अगर बैंक ने आपको credit card में जो लिमिट दी है वो फॉर एग्जाम्पल 1 लाख रुपए की दी है, लेकिन अगर आप क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके एक लाख रुपए से अगर आप ज़्यादा यहाँ पे स्पेंड कर देते हो तो यहाँ पे जितने भी ज़्यादा स्पेंड करोगे उसका 2.5 परसेंट या फिर 500 जो भी ज़्यादा होगा वो यहाँ पे आपको पे करना पड़ेगा। नेक्स्ट यहाँ पे आपको लग सकता है फॉरेन करेंसी मार्कअप फी। तो अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके अगर आप किसी भी फॉरेन करेंसी में अगर आप ट्रांजैक्शन करोगे तो वहाँ पे आप जितने भी अमाउंट का आप ट्रांजैक्शन करोगे उसका 3.5 परसेंट आपको पे करना पड़ेगा as foreign currency transaction fees. तो अगर मान लो दो लाख रुपए का अगर आप फॉरेन करेंसी ट्रांजैक्शन करते हो अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके तो वहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव हज़ार फाइव परसेंट के हिसाब से आपको सात हज़ार रुपये का जो फॉरेन करेंसी मार्कअप फी है वो आपको पे करना पड़ेगा। नेक्स्ट है कार्ड रिप्लेसमेंट फीस। तो मान लो आपका क्रेडिट कार्ड कभी गुम हो जाता है, डैमेज हो जाता है और अगर आपको अपने कार्ड को रिप्लेस कराना पड़ता है तो उसके लिए आपको यहाँ पे हंड्रेड रुपीज़ का जो कार्ड रिप्लेसमेंट फीस है वो आपको पे करना पड़ेगा। एंड जो नेक्स्ट चार्ज आपको देना पड़ सकता है वो मैक्सिमम लोग देते हैं एंड वो है इस क्रेडिट कार्ड का इंटरेस्ट चार्ज। तो मान लो अगर आप क्रेडिट कार्ड का जो बिल पे करने का जो डेट है वो टेंथ ऑफ एवरी मंथ को है, लेकिन आप किसी भी रीजन से अगर आप बिल को नहीं पे करते हो, फंड ना हो, भूल जाते हो, मतलब कोई भी रीजन से अगर आप बिल को नहीं पे करते हो तो यहाँ पे जितना भी अमाउंट ड्यू था ना आपको वहाँ पे उसका इंटरेस्ट देना पड़ेगा। एंड इंटरेस्ट जो है भैया बहुत ही ज़्यादा है, अगर आप इसको मंथली देखोगे तो साढ़े तीन परसेंट का मंथली आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। एंड एनुअली अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो आपको फोर्टी टू परसेंट पर एनम का आपको इंटरेस्ट देना पड़ेगा। साथ ही आपका जो क्रेडिट स्कोर है वो भी बुरी तरह से हैम्पर होता है अगर आप बिल को टाइमली नहीं पे करते हो तो। एंड अगर एक बार क्रेडिट स्कोर डाउन हो गया ना तो उसको ठीक करने में बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता है। एंड जब क्रेडिट स्कोर डाउन रहता है तो ना बैंक लोन देती है ना बैंक आपको कोई भी क्रेडिट कार्ड इशू करती है, इसलिए बिल को हमेशा टाइमली पे करो। साथ ही अगर आप बिल को टाइमली नहीं पे करते हो तो आपको यहाँ पे इंटरेस्ट के साथ एक लेट पेमेंट फीस भी है आपको जो कि देना पड़ेगा। तो फॉर एग्जाम्पल अगर आपका जो अमाउंट ड्यू था वो जीरो से लेकर फाइव हंड्रेड के बीच का है तो यहाँ पे आपको कोई लेट पेमेंट फीस नहीं देना है। पाँच सौ से एक हज़ार पे चार सौ रुपये आपको देने पड़ेंगे, हज़ार से दस हज़ार पे साढ़े सात सौ, दस हज़ार पे इतना, और पच्चीस हज़ार के ऊपर पचास हज़ार तक इतना, और पचास के हज़ार के ऊपर अगर आपका अमाउंट ड्यू है तो तेरह सौ रुपये आपको पे करने पड़ेंगे। तो ट्राई करो कि हमेशा अपने बिल को टाइमली पे करो ताकि ये जो फालतू के इतने सारे चार्जेस है आपको ना देने पड़े और आपका जो क्रेडिट स्कोर है वो भी अच्छी तरह से बना रहे। अब बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड रिलेटेड बेनिफिट्स के बारे में। तो जो सबसे पहला बेनिफिट आपको इस क्रेडिट कार्ड में मिलेगा वो है लॉगिन गिफ्ट का बेनिफिट। आप इसको लॉगिन गिफ्ट बोलो, इसको वेलकम बेनिफिट बोलो, एक ही चीज है। तो जैसे ही आपका कार्ड आपको इशू किया जाएगा और उसके बाद आप अपने कार्ड का जो एनुअल फीस आप पे कर दोगे तो यहाँ पे आपको एज अ लॉगिन गिफ्ट दिया जाएगा अमेजॉन की तरफ से फाइव हंड्रेड रुपीज का गिफ्ट कार्ड। इस गिफ्ट कार्ड का यूज करके आप अमेजॉन से पाँच सौ रुपए तक का कोई भी आप वहां पे परचेजिंग वगैरह कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज का ध्यान देना है कि मान लो अगर आपने जो सामान खरीदा उसकी वैल्यू फाइव हंड्रेड रुपीज से ज्यादा है, फॉर एग्जाम्पल अगर उसकी वैल्यू छह सौ रुपए है तो यहाँ पे पाँच सौ रुपए का ही आपको बेनिफिट मिलेगा। जो सौ रुपए एक्स्ट्रा है यहाँ पे आपको अपने पॉकेट से पे करने पड़ेंगे। साथ ही मान लो अगर आप जो सामान खरीद रहे हो उसका वैल्यू फाइव हंड्रेड रुपीज से कम है, फॉर एग्जाम्पल फोर हंड्रेड रुपीज है, तो यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं पे करना है, आपका पाँच सौ रुपए के गिफ्ट कार्ड से ही आपका काम हो जाएगा। एंड आप यहाँ पे जो गिफ्ट कार्ड आपको कब मिलेगा, जैसे ही आप इस कार्ड का एनुअल फीस पे कर दोगे ना उसके 30 डेज के अंदर आपको ये जो वाउचर का जो कोड है वो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में आपको सेंड कर दिया जाएगा। एंड आपको इस चीज़ का ध्यान देना है कि ये जो वाउचर आपको दिया जा रहा है ना, आपको उसको 12 मंथ्स के अंदर ही रिडीम कर लेना है, बिकॉज अगर आप 12 मंथ के अंदर आप रिडीम नहीं करोगे तो वो एक्सपायर हो जाएगा, आपके किसी काम के नहीं रहेगा। एंड एक तरह से आप कह सकते हो कि आपने इस क्रेडिट कार्ड को जो एनुअल फीस दिया है ना, वो आपको ये रिटर्न कर दे रहे हैं एज लॉग इन गिफ्ट। कार्ड के अगले बेनिफिट की यहाँ पे हम बात करें तो वो है इस क्रेडिट कार्ड का माइलस्टोन बेनिफिट। अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके एक साल में अगर आप वन लाख या उससे ज़्यादा स्पेंड कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको एज अ माइलस्टोन बेनिफिट दिया जाएगा क्लियर ट्रिप का ई वाउचर, जिसका वैल्यू होगा टू थाउजेंड रुपीज़। एंड इस वाउचर का यूज़ करके आप क्लियर ट्रिप से अपनी बुकिंग्स वगैरह करा सकते हैं। वही मान लो अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके अगर आप एक साल में अगर आप टू लाख या उससे ज़्यादा स्पेंड कर लेते हो तो वापस से यहाँ पे आपको क्लियर ट्रिप की तरफ से एक दो हज़ार रुपये का गिफ्ट वाउचर दिया जाएगा, जिसका यूज़ करके आप कोई भी बुकिंग करा सकते हो। तो यहाँ पे दो माइलस्टोन बेनिफिट दिया गया है, तो जितना ज़्यादा आप स्पेंड करोगे कार्ड से उतना ज़्यादा बेनिफिट यहाँ पे आपको मिलेगा। अगला जो बेनिफिट यहाँ पे आपको मिल रहा है वो है फ्यूल सरचार्ज का बेनिफिट। तो आप जब भी क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके इंडिया में किसी भी पेट्रोल पंप में अगर आप फ्यूलिंग कराते हो ना, तो वहाँ पे आपसे एक फ्यूल सरचार्ज है जो कि आपको एक्स्ट्रा लिया जाता है। लेकिन अगर आपके पास ये वाला क्रेडिट कार्ड है और आप इस कार्ड का यूज़ करके इंडिया में किसी भी पेट्रोल पंप से अगर आप फ्यूलिंग कराते हो और आपका जो फ्यूलिंग अमाउंट है वो पाँच सौ रुपये से लेके तीन हज़ार के बीच का अगर होता है तो आपको यहाँ पे जो वन परसेंट का जो फ्यूल सरचार्ज लग रहा है वो आपका वेव ऑफ कर दिया जाएगा। और एक मंथ में जो आप मैक्सिमम बेनिफिट यहाँ पे ले पाओगे वो हंड्रेड रुपीज़ का ले पाओगे। तो मतलब आप कह सकते हो कि आप एक साल में यहाँ पे बारह सौ रुपये तक का बेनिफिट कर सकते हो अगर आप कार्ड का यूज करके अगर आप फ्यूलिंग कराते हो तो। अब बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड से रिलेटेड बेनिफिट्स के बारे में। तो जो सबसे पहला बेनिफिट आपको इस क्रेडिट कार्ड में मिलेगा वो है रिवॉर्ड्स का बेनिफिट। आप जब भी अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके अगर आप अपोलो ट्वेंटी फोर सेवन में अगर आप स्पेंडिंग करोगे, बुक माई शो में स्पेंडिंग करोगे, Cleartrip, Domino's, easy diner, Myntra, Netmeds, Yatra, अगर आप इनमें से किसी भी जगह में अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके स्पेंडिंग करोगे तो सौ रुपये अगर आप स्पेंड करोगे तो यहाँ पे आपको टेन रिवॉर्ड पॉइंट्स मिलेंगे। इस क्रेडिट कार्ड में एक रिवॉर्ड पॉइंट का जो आपको वैल्यू मिल रहा है वो है ट्वेंटी फाइव पैसा का। तो इनमें से अगर किसी भी जगह में अगर आप स्पेंडिंग करोगे तो यहाँ पे आपको टू पॉइंट फाइव परसेंट का जो बेनिफिट है वो यहाँ पे आपको होगा। वही अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज़ करके इन जगहों में से किसी भी दूसरे जगहों में अगर आप किसी भी तरह का कोई भी ऑनलाइन स्पेंडिंग अगर आप करते हो तो यहाँ पे ऑनलाइन स्पेंडिंग पे अगर आप हंड्रेड रुपीज़ स्पेंड करोगे तो यहाँ पे आपको मिलेंगे फाइव रिवॉर्ड पॉइंट, और अगर आप इसको कैलकुलेट करोगे तो आपको one point two five percent का बेनिफिट होगा किसी भी दूसरे जगहों में अगर आप ऑनलाइन स्पेंडिंग करते हो इनमें को छोड़ करके। वही हम अदर्स ऑफलाइन स्पेंडिंग की बात करें कि ऑनलाइन की तो यहाँ पे बात हो गई। अगर आप कार्ड को कहीं पर भी ऑफलाइन अगर यूज़ करते हो तो हंड्रेड रुपीज़ स्पेंड करने पे यहाँ पे आपको एक रिवॉर्ड पॉइंट आपको मिल रहा है। ऑफलाइन स्पेंडिंग में यहाँ पे जो रिवॉर्ड पॉइंट मिल रहा है वो कंपेरेटिवली थोड़ा सा कम है, लेकिन आज के डेट में मैक्सिमम हम लोग ऑनलाइन स्पेंडिंग ही ज़्यादा करते हैं, तो अगर आप ऑनलाइन स्पेंडिंग की तरफ देखोगे तो यहाँ पे जो बेनिफिट मिल रहा है वो काफ़ी डिसेंट आपको मिल रहा है। लेकिन यहाँ पे आपको एक चीज़ का ध्यान और देना है कि यहाँ पे आपको एक कैपिंग भी लगा रखी है। ये जो फाइव एक्स और टेन एक्स आप यहाँ ये दोनों में अर्न कर रहे हो ना, फाइव एक्स और टेन एक्स, यहाँ पे इन्होंने एक कैपिंग लगा रखी है कि एक मंथ में जो आप मैक्सिमम बेनिफिट ले पाओगे वो टेन थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स तक का ही ले पाओगे एक मंथ में। अगर आप टेन थाउजेंड रिवॉर्ड पॉइंट्स तक अगर आप अर्न कर लेते हो और उसके बाद अगर आप इन जगहों में किसी में भी स्पेंडिंग करोगे तो उसके बाद आपको हंड्रेड रुपीज स्पेंडिंग पे एक रिवॉर्ड पॉइंट ही आपको मिलेगा। अच्छा, यहाँ पे आप जितने भी रिवॉर्ड पॉइंट्स आप अर्न कर रहे हो, अगर आप उनको रिडीम कराना चाहते हो तो यहाँ पे रिडम्पशन के भी मल्टीपल ऑप्शन है। सबसे पहले समझ लेते हैं कि आपको रिडीम कैसे कराना है। आपको S B I card dot com में जाना है या फिर एस बी आई के मोबाइल एप्लीकेशन में जाना है और फिर वहां पर जाकर आप चाहो तो कोई भी गिफ्ट वाउचर खरीद सकते हो। और जो मेरे को जो सबसे ज़्यादा अच्छा लगता है कि आप अपने कार्ड के आउटस्टैंडिंग बैलेंस में से भी एडजस्ट करा सकते हो। मतलब कि आपका क्रेडिट कार्ड का जितना भी बिल आया ना उसी में आप अपने रिवॉर्ड पॉइंट्स को रिडीम करा लो एंड जो बाकी रेस्ट अमाउंट है फिर वो आप पे कर दो। तो आपको जो भी बेनिफिट लगता है आप उस प्रोसेस को यूज करके अपने रिवॉर्ड पॉइंट्स को यहाँ पे रिडीम करा सकते हैं। अगला जो बेनिफिट आपको इस क्रेडिट कार्ड में मिलेगा वो है जीरो लॉस्ट कार्ड लायबिलिटी का बेनिफिट। और ये अभी क्रेडिट कार्ड के यूजेज को बहुत ज़्यादा सिक्योर बना देता है। तो मान लो अगर आपका क्रेडिट कार्ड कभी गुम हो जाता है या फिर चोरी हो जाता है और अगर आपके कार्ड से किसी भी तरह का फ्रॉड ट्रांजेक्शन होता है तो उसके लिए यहाँ पे आप बिल्कुल भी लायबल नहीं रहोगे, मतलब कि जिम्मेदार नहीं रहोगे। लेकिन उसके लिए आपको क्या करना है, जैसे आपका कार्ड गुम या चोरी होता है ना उसके बाद आपको इमीडिएटली बैंक के कॉल सेंटर में कॉल करके अपने कार्ड का जो लॉस है वो रिपोर्ट करा देना है। भले आपका कार्ड गुम हो गया हो, चोरी हो गया, जो भी है आपको उनको बता देना है। और उसके बाद अगर आप कार्ड से किसी भी तरह का फ्रॉड ट्रांजेक्शन होगा तो आपको टेंशन लेने का जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। नेक्स्ट बेनिफिट जो आपको इस क्रेडिट कार्ड में मिलेगा वो है फ्लेक्सी पे का बेनिफिट एंड बहुत लोग इस बेनिफिट को यूज भी करते हैं। तो मान लो अगर आप अपने क्रेडिट कार्ड का यूज करके कोई एक ट्रांजेक्शन करते हो जिसका वैल्यू ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ से ज़्यादा है और उसके बाद आप नहीं चाहते हो कि भैया उस अमाउंट को आप एक बार में पे बैक करो, तो यहाँ पे ये आपको ऑप्शन देते हैं। आप चाहो तो उस अमाउंट को ईजी मंथली इंस्टॉलमेंट्स में भी पे बैक कर सकती हो। तो ये जो फ्लेक्सी पे का ऑप्शन बहुत टाइम यूज हो जाता है। जैसे कि मान लो अगर आपने अपने घर के लिए कोई बड़ा सामान खरीदा, टीवी, फ्रिज वगैरह कुछ खरीदा और उसके बाद एक बार में पे नहीं करना है तो आप उनको कॉल करो कस्टमर केयर को और कह दो कि भैया यहाँ पे मैंने जो ट्रांजेक्शन किया है प्लीज़ आप उसको ईएमआई में कन्वर्ट करा दीजिए एंड वो आपको हेल्प कर देंगे और आपका जो परचेज है उसको ईएमआई में कन्वर्ट कर देंगे। नेक्स्ट जो बेनिफिट आपको इस क्रेडिट कार्ड में मिलता है वो है एड ऑन कार्ड का बेनिफिट। आप चाहो तो अपने घर के किसी भी फैमिली मेंबर जिनका एज 18 ईयर से ज़्यादा है, चाहे वो आपके पेरेंट्स हो, स्पाउस, चिल्ड्रन, सिबलिंग्स, मतलब कोई भी आपके फैमिली मेंबर जिनका एज 18 ईयर से ज़्यादा है, आप उनको एक एड ऑन कार्ड दिलवा सकते हो। नॉर्मली क्रेडिट कार्ड लेने जाते हो तो बैंक के बहुत सारे टर्म्स एंड कंडीशन होते हैं जो आप फुलफिल करते हो तो ही बैंक आपको क्रेडिट कार्ड इशू करती है। तो आप चाहते हो कि आपके फैमिली के किसी भी मेंबर को एक कार्ड मिल जाए बिना किसी झमेले के, तो आप अपने ही क्रेडिट कार्ड में से उनको एक एड ऑन कार्ड दिलवा सकते हो। एंड सबसे अच्छी चीज़ है कि आप वो जो क्या स्पेंडिंग कर रहे हैं आप उसको ट्रैक भी कर सकते हो। मतलब ऐसा नहीं है कि कार्ड दे दिया वो बटा उड़ाए जा रहे हैं और आपको बाद में बिल भरना पड़ रहा है, ऐसा नहीं है। वो क्या स्पेंडिंग कर रहे हैं आप वो सारी चीज़ों को ट्रैक भी कर सकते हो।
नेक्स्ट बेनिफिट यहाँ पे आपको मिल रहा है कॉन्टैक्टलेस एडवांटेज का। तो यहाँ पे जो आपको क्रेडिट कार्ड इशू किया जाता है वो आता है कॉन्टैक्टलेस टेक्नोलॉजी के साथ, जहाँ पे हर बार कार्ड से पेमेंट करने के टाइम आपको अपने कार्ड को ना स्वैपिंग मशीन में स्वैप करने की ज़रूरत है, ना आपको वहाँ पे पिन डालने की ज़रूरत है। आपको सिंपली अपने क्रेडिट कार्ड को स्वैपिंग मशीन में एक बार टैप करना है, टैप ऐसे करके सटाना है और आपका जो पेमेंट है वो सक्सेसफुल हो जाएगा। अगला बेनिफिट यहाँ पे आपको मिल रहा है कि ये जो क्रेडिट कार्ड आपको इशू किया जाता है वो वर्ल्ड वाइड एक्सेप्टेड है, मतलब इंडिया के बाहर भी कहीं पे जा रहे हो तो आपका कार्ड जो है वो अच्छी तरह से काम करेगा। 24 मिलियन आउटलेट जो है ग्लोब पूरे वर्ल्ड में जहां पे आप इस कार्ड को यूज करा सकते हो। एंड इंडिया में तीन लाख पच्चीस हजार से भी ज्यादा स्टोर्स है जहां पे ये जो कार्ड है आपका एक्सेप्टेड रहेगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट कि वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लग रही हो तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। एंड अगर आपको किसी भी क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड का रिव्यू वीडियो चाहिए तो उस कार्ड का नाम आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर दीजिए, हम आपके लिए उस कार्ड का रिव्यू वीडियो भी लाएंगे। एंड हाँ, आप यहाँ कमेंट सेक्शन में ये भी जरूर से बताइएगा कि आपको ये क्रेडिट कार्ड बेनिफिशियल लगा या फिर नहीं लगा। अब फाइनली बात करते हैं इस क्रेडिट कार्ड के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। तो अगर आप इस क्रेडिट कार्ड को लेना चाहते हो और अगर आप सैलरीड हो, मतलब कहीं पे जॉब वगैरह करते हो, तो आपका जो एज है वो 18 ईयर्स से लेके 65 ईयर्स के बीच का होना चाहिए और आपका जो मंथली इनकम है वो बीस हज़ार रुपये कम से कम होने चाहिए। वही अगर आप सेल्फ एम्प्लॉयड हो, मतलब बिजनेसमैन हो, तो यहाँ पे जो आपका एज है वो 21 ईयर से लेके 65 ईयर्स के बीच का होना चाहिए और आपका जो मंथली इनकम है वो भी बीस हज़ार रुपये होने चाहिए as per the I T R, मतलब जो इनकम टैक्स रिटर्न आप फाइल करते हो उसके हिसाब से बीस हज़ार रुपये होने चाहिए। और यहाँ पे आपको कुछ डॉक्यूमेंट्स भी है जिनका आपको रिक्वायरमेंट पड़ेगा, जैसे आइडेंटिटी प्रूफ आपको देना पड़ेगा। तो इनमें से कोई भी आइडेंटिटी प्रूफ यहाँ पे आप दे सकते हो, passport, Aadhaar, DL, PAN, voter, जो भी आप चाहो एज एन आइडेंटिटी दे सकते हो। एड्रेस प्रूफ यहाँ पे आपको देना पड़ेगा। एड्रेस प्रूफ में भी आप Aadhaar, ration, utility bill, utility bill हो गया आपका इलेक्ट्रिसिटी बिल वगैरह, पासपोर्ट या फिर डीएल, इनमें से कोई भी आप दे सकते हो एज एड्रेस प्रूफ। और फाइनली आपको यहाँ पे अपना एक इनकम प्रूफ देना पड़ेगा। आप चाहो तो यहाँ पे अपना बैंक स्टेटमेंट दे सकते हो, सैलरी स्लिप दे सकते हो, अपना आईटीआर सबमिट कर सकते हो। अगर आप इस कार्ड को लेने में इंटरेस्टेड हो तो मैंने इसका अप्लाइंग लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप जाके लिंक पे क्लिक करके इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं एंड बहुत हाई चांसेस है कि आपका जो कार्ड है वो अप्रूव भी हो जाएगा। सो उम्मीद करते हैं वीडियो आपके लिए काम की रही होगी। जल्दी मिलते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।